हेलो गाइज वेलकम बैक तो माई यूट्यूब चैनल टैग मैकर कैसे हो आप सभी आई होप आप सवाच्छ होगर बिल्कुल सेफ होगे तो आज को वीडियो सबसे पहले तो दिल से स्वारी काफी टाइम से वीडियो नहीं आए थी उसका भाई जो मेन इसन था वह था कि हमार एक्जाम चले थे एक्जाम हुआ फिर हमारा प्रेक्टिकल हुआ फिर हम चले गए होम टाउन अब आपस हैं तो अब आपको रेगुलर्ली वीडियो देखने को मिल जाएंगे हमारे चैनल पर आज का टापिक काफी ज्यादा इंट्रेस्टिंग है फाइनली बजाज अपनी पलसर N125 को लांच करने वाला है जो की काफी बहतरीन बाइक होने वाली एक कॉंपर्टीशन एक्सोपचीस सी केटें के जिए में काफी ज्यादा बढ़ने वाला है जो एक्सोपचीस सी में मुझे जो बाइक काफी अच्छी लगती थी रेडर 125 नहीं वाली एक्स्ट्रीम 125 दोनों काफी बैतरीन बाइक है थी तो अब उनका कॉंपर्टीशन काफी तगड़ा होने वाला है N125 के साथ क्योंकि N125 के जो लुक्स है ना वो काफी ज़्यादा जबर्दस थे एक दाव फ्रेस हैं प्लस फैमिली ओरेंटेड भी है स्पोर्टी भी है इस बाइक को कोई भी ड्राइब कर सकता है तो कॉंपर्टीशन काफी ज़्यादा होने वाला है और देखो आप सभी से इस वीडियो में एक रिक्वेस्ट भी करना चाओंगा भी देखो काफी लोग है फेक वीडियो बनाते कि यह बाइक लॉंच होने वाली है और आप लोग उनके जहासे में आ हो चुकी बाइक लॉंच नहीं होई तो कभी अगर यह ध्यान रखना कोई भी नई बाइक लॉंच हो जी होगी तो वह टेस्टिंग के दौरान उसकी फोटो वीडियो हमेशा वाइरल हो जाती है क्योंकि कोई बाइक लॉंच उठी और लॉंच होगी ऐसे नहीं होता पहले क अधी était सब सब वैसे जाती है न तब यह चीज़े आती है आपमा एक होगी उसके बाइख होती है कंपनी कभी अईसा नहीं करती कि बाइक बनाई यह तो पहले चलाती हैए टेस्ट करती का Yam mlתח में क्या एक क्या प्रॉप्र मॉर्ध यह थे तो लॉंच होगी तो कभी भी बाइक लॉंच हो रही हो आपको पता करने हो इस सही में हो रही है उसकी फोटोस वीडोस वाइरल हो तो समझ जाना कि हां कुछ टाइम में आज दिन तो कल यह बाइक लॉंच होगी जैसे वह आरेस की बता रहे हैं दो साल हो गया आरेस आई नहीं बस छोटे-मुटे पतले हो सकते हैं जो आपका डिस्प्रेट का साइज है वो भी कम हो जाएगा 250-60 mm का ही रहेगा टेलिस्कोपिक सस्पेंशन देखने को मिलेंगे पुरानी N160 वाले नहीं होंगे इस पतले हो जाएंगे 31 mm के उसके बाद को लिकिन जो में चीज है जो चेंज नहीं होना चाहि देखने को मिलेगा लाइट आप सभी को पता है N160 N250 दोनक लाइट सेव और लाइट काफी ज्यादा बैतरी ने कोई तोड़ नहीं है इनकी लाइट का इतनी जवर्दस लाइट है रात में काफी चवर करती तो यह चीज सेम रहेगी उसके बाद जो आपका मीटर है वो भी दिश्टल ही रहेगा जैसे N160 मा आता सेम वैसा ही रहेगा ब्लुटूथ में कंफ्यूजन है ब्लुटूथ आ भी सकता है नहीं भी आ सकता जहां तक मुझे लगता है ब्लुटूथ इस बाइक में आपको देखने को नहीं मिलेगा साथी में एक चीज और कम हो जाएगी इस देखने को नहीं मिलेगा तो चलो इस चीजों से कम्प्रमाइस कर सकते हो बाइक में आपको 125cc का इंजन देखने को मिलेगा जो कि मुझे लगता है 125cc का इंजन ठीक है मतलब काफी बैतरी ने पर उसमें एक गेम हो जाएगा यह हो जाएगा 124cc का 124cc होने का रिजन यह नही अब यहां पर बजाज के उपर है कि वह देता है नहीं पर जहां तक मुझे लगता है कि बजाज सिंगल चैनल एविस तो देगा ही देगा और वो देना भी चाहिए बजाज और बाइक में आपको 160 mm 165 mm के आसपास का ग्राउंट क्लेंस देखने को मिल जाएगा सेंटे स्ट इसलि चला सकता है उसके बाद पीछह चलते हैं तो पीछह आपको जो ग्रेब रहां वाले मिलेंगे जैसे इसका इटापल्स फ्लिट वाला वो देखने को सेम मिलेंगा तो पीछ्ट है तो टायर पतला हो जाएगा 120 सेक्षन का ही टायर देखने को मिलेगा तो चलो भाई अब CC के साथ से चीज़े कब होंगी तभी तो mileage भिंक्रीज होगा आते हैं mileage पे पीछे भी आपको आप पीछे वाले में थोगासा डिक्कत है कि ड्रम देगी कंपनी या display देगी पीछे तो जहां तक उमीद है display दे सकती है या तो option दे देगी तो यह सब भी चीज़े हैं क्योंकि देखो budget category की bike है तो कहीं न कहीं compromise बजाज को करना होगा इस वीडियो में पहली मैं आप हर चीज़ के लिए कर दे रहा हो कि इन सब चीज़ों के लिए भी ready रहना यह चीज़ हो भी सकती है यह चीज़ नहीं भी हो सकती है क्योंकि budget को अपनी N160 और N250 बेचना भी तो है अब देखो N160 N250 mostly दोनों सेम है N160 की sale जादा होती है तो वही चीज़ लुक वह सेम रहेगा दूर से पता नहीं चलेगा कि यह N160 है या N25 साथ ही में में चीज़ जो आपका सब सेम होगा अंडर बैली एक्जॉस्ट भी वैसा ही देखने को मिलेगा जैसा N160 में आता है और बात करे माइंडेज की तो इसली यह बाइक आपको 55-60 का माइलेज दे देगी हाँ अगर आप इसे बहुत अच्छे से तरीके से चला दे तो में भी यह 60 प्लस भी आपको माइलेज देगी तो यह काफी अच्छी चीज़ है कि 125 इसी की स्पोर्ट बाइक होने के बाद भी आपको जो माइलेज आपको 60 के आसपास का मिल जाएगा तो मेरे साब से तो यह चीज़ काफी अच्छी है प्राइस की बात करें तो मुझे नहीं लगता है वह जाए होगा जैसे एक्स्ट्रीम के आसपास इसका प्राइज देगा मुझे लगता है एक लाग पचीज़ अजार के आसपास फ़ास उपर नीचे इसका उन्रोड प्राइस होगा तो प्राइस भी काफी ज्यादा अच्छा रहा है इसका अगर एक सो पचीज का आता है हम तो उमीद करते हैं कि जितना कम इसका प्राइज आए उतना ज्यादा ही अच्छा है और बाइक लॉंच कब होगी तो मुझे लगता है बाइक दिवाली तक बजाज से लॉंच कर देगा क्योंकि दिवाली तक भाई काफी लोग भाई खरीते हैं और सेम कंफर्म मेशन यह है कि N25 आएगी और ठीक ठाक आपको टॉप एंड भी देगी मुझे लगता है जो बाइक भगा होग 116, 17, 18, 20 ऐसे तो जाएगी जाएगी तो वेट करो बाइक का बाइक काफी अच्छी होने वाली है आप लोग इसे विल्कु ले सकते हो और वीडियो काफी टाइम बात बना तो कुछ चीजे उपर नीचे हो गई हो न तो उसके लिए भी माप कर देना और वीडियो अच्छी लगे तो आप सभी को पता है सेर करना सस्क्राइब करना और आप लोग तयार हो जाओ अगर आप लोग मेंसे देखो में चीज़ है अगर कोई आप में है कि हाँ भाई मैं वेट कर सकता हूं मुझे उतनी जल्दी नहीं तो एक बार N125 आने का वेट कर लो उसके बाद आप अपना डिसीजन लेना तो आई होप यह वीडियो अच्छी लगी होगी जो छोटी मोटी इंफॉर्मिशन बताई मैंने वह भी आप सभी को अच क्यों देख लेकर नाम विलते न देक्स वीडियो में तर तकले लेए, घाने केर रहे, एक क्या, एक लिए प्यूपरने केट को आप सुपुटों में ट्यूदी और इसमी बताई में लिए, घाने बताई होगी जूदी मैं आप सीटर दोगी होगीज होगी अपस मैं और न स